एक और horror short story तो Amy नाम की बच्ची को हमेशा लगता था कि उसके घर में कोई monster है वो अपनी मा से हमेशा कहती थी कि उसके कमरे में कोई तो है और ऐसे में एक दिन Amy की मा उसके कमरे में आकर उसे कुछ ऐसा कहती है देखो जब भी तुम्हारे कमरे में कोई monster है तो तुम left की और देखना, वहाँ कोई नहीं होगा, then तुम right देखना, वहाँ भी कोई नहीं होगा, बेड के नीचे कोई नहीं होगा, पर्दों के पीछे कोई नहीं होगा, in fact cupboard के अंदर भी कोई नहीं होगा, लेकिन तुम भूल उपर कैसे पहुँच गई और यहीं पे कहानी खत्म ऐसी ही और शॉर्ट होडर स्टोरीज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें